Waqf Adalat aur Awaam ke Sawal इस सीरीज़ के दूसरे एपिसोड में आज सोशल एक्टिविस्ट Naushad Ali ने Gulbarga Ring Road रफ़ीक चौक पर मौजूद ग्रैंड प्लाजा कॉम्प्लेक्स को वक्फ प्रॉपर्टी होने का दावा कर डिटेल डॉक्यूमेंट्स के साथ अपनी बात रखी है। जैसे कि आप जानते हैं, हाल ही में gulbarga शहर में मिनिस्टर बीजर ज़मीर अहमद खान की जानिब से gulbarga और यादगीर के लिए एक Waqf Adalat रखी गई थी, जिसमें कई लोग वक्फ ज़मीनों पर हुए इलीगल कब्जों के खिलाफ अपनी शिकायत लेकर आए थे। इस Waqf Adalat में टोकन के जरिए सभी ने अपनी शिकायत तो दर्ज कराई, पर आवाम के सामने इन्हें बात करने का मौका नहीं मिला था। इसलिए gulbarga headlines के जरिए Waqf Adalat aur Awaam ke Sawal इस नाम से एक सीरीज स्टार्ट की गई है, जिसके पहले एपिसोड में सेड़म तालुका की वक्फ ज़मीन पर हुए कब्जे को एक्सपोज किया गया था और अब दूसरे एपिसोड में आज सोशल एक्टिविस्ट Naushad Ali ने एक अहम इशूज़ पर बात करी है। Naushad Ali ने कहा, इन्होंने टोकन नंबर 23 के तहत बीजर ज़मीर अहमद खान को रफ़ीक चौक पर मौजूद ग्रैंड प्लाजा के खिलाफ एक्शन लेने का मुतालबा किया है। दरअसल इस कॉम्प्लेक्स के खिलाफ पीर बंगाली Darga के मुतवली सैयद अमजद हुसैन ने 2016 में Karnataka स्टेट वक्फ बोर्ड को शिकायत कर यह दावा किया था कि सर्वे नंबर 47 में 18 गुंठे वक्फ की ज़मीन को कब्जा कर कमर्शियल कॉम्प्लेक्स बनाया गया है, जिसकी कीमत आज आसमान छू रही है। सिर्फ ग्रैंड प्लाजा नहीं बल्कि सर्वे नंबर 47 में ऐसे कई कमर्शियल और रेसिडेंशियल अपार्टमेंट और घर मौजूद हैं, जिसको वक्फ की ज़मीन पर तामीर किया गया है। Naushad Ali ने कहा, यह ज़मीन पीर बंगाली Darga की है और इस केस में डिस्प्यूट इस बात का नहीं है कि सर्वे नंबर 47 वक्फ प्रॉपर्टी है या नहीं है, बल्कि ग्रैंड प्लाजा के ओनर भी ये मानते हैं कि सर्वे नंबर 47 वक्फ की प्रॉपर्टी है, पर इनका दावा है कि इनका ये कॉम्प्लेक्स सर्वे नंबर 47 में नहीं बल्कि सर्वे नंबर 42 में बनाया गया है। और Naushad Ali ने तमाम डॉक्यूमेंट्स और मैप को शो कर कहा, यहाँ सर्वे नंबर 42 के डॉक्यूमेंट्स का इस्तेमाल कर सर्वे नंबर 47 वक्फ की ज़मीन को कब्जा किया गया है। Naushad Ali ने gulbarga डीसी से मुतालबा कर इस प्रॉपर्टी को बचाने के लिए कंसर्न डिपार्टमेंट के जरिए ऑफिशियली सर्वे कराने का मुतालबा किया है। मजीद इस प्रॉपर्टी के रिलेटेड Naushad Ali ने क्या कहा, जानने के लिए आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें।
आप सभी जानते हैं शहर gulbarga में Waqf Adalat रखी गई थी। उसके अंदर वक्फ प्रॉपर्टी को महफूज करने के लिए ज़मीर अहमद साहब ने और वक्फ बोर्ड ऑफिसर ने कई टोकन दिए थे। मेरा टोकन नंबर 23 था। मैं वहाँ पर बात करने का मौका नहीं मिला, लेकिन मैं पर्सनली जाकर ज़मीर अहमद साहब को लॉज के अंदर जाकर बात किया और मेरा ये जो issue था, टोकन नंबर मेरा 23 और जो issue था वो Darga पीर बंगाली जो रिंग रोड पे Darga है, वहाँ पर गेजेट नंबर 45, सर्वे नंबर 47 के अंदर कई बिल्डिंग इमारत इलीगल हुए हैं। वहाँ पर आप देख सकते हैं शहर gulbarga में इतना बड़ा फ्रॉड हुआ है। सर्वे नंबर 42 टू के डॉक्यूमेंट्स लेकर शहर gulbarga की तमाम बिल्डिंग अपार्टमेंट और कमर्शियल प्रॉपर्टीज़ के ऊपर दुकान बनाए गए हैं। ग्रैंड प्लाजा यहाँ पर एक अपार्टमेंट बना गया है रिंग रोड पर, जो कॉर्नर पर है। इसकी अगर कीमत देखी जाएंगी तो सौ करोड़ में आती है। मैं शहर gulbarga के अवाम को यही दिखाना चाहता हूँ कि शहर gulbarga में कितना बड़ा फ्रॉड हुआ है। सर्वे नंबर 42 के डॉक्यूमेंट्स लेकर सर्वे नंबर 47 को ज़मीन के अंदर ये लोग कब्जा किए हैं। जो सर्वे नंबर 47 है वक्फ प्रॉपर्टी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं तमाम बिल्डिंग्स जिसका पर, रजिस्ट्री डॉक्यूमेंट्स है इनका सर्वे नंबर 42 के रजिस्ट्री ऑफिस से भी धोखा किया गया है और कॉर्पोरेशन से जो परमिशन लेकर ये बड़े-बड़े अपार्टमेंट्स और बिल्डिंग बनाए गए हैं। मैं शहर gulbarga की आवाम को यही दिखाना चाहता हूँ कि इसके अंदर तकरीबन कांग्रेस पार्टी के माइनॉरिटीज लीडर्स के भी यहाँ पर अपार्टमेंट और बिल्डिंग है। मैं ज़मीर अहमद साहब से यही अपील और यही गुजारिश किया हूँ कि ये जो survey number commissioner deputy commissioner को गाइडेंस दीजिए और सर्वे करने के लिए भी एक पिटीशन दिए थे। ग्रैंड प्लाजा वाले ने यहाँ पर ये बताए हैं कि वक्फ बोर्ड के जो पिटीशन में अपना एक पिटीशन दाखिल किए हैं, वाकई में सर्वे नंबर 47 वक्फ प्रॉपर्टी है, लेकिन हम सर्वे नंबर 42 में हैं। यहाँ पर हम डिप्टी कमिश्नर से यही डिमांड कर रहे हैं और ज़मीर अहमद साहब से यही डिमांड किए हैं कि इस जमीन को सर्वे कराइए, इसकी हदबंदी कीजिए। अगर सर्वे नंबर 42 में ये तमाम बिल्डिंग आते हैं तो इनको छोड़ दीजिए। अगर सर्वे नंबर 47 वक्फ प्रॉपर्टी में आते हैं तो वक्फ बोर्ड अपने अंडर लीजिए। इससे कई गरीबों का, कई बेवाओं का, कई यतीमों का भला होगा, क्योंकि हजारों करोड़ की प्रॉपर्टी पर चीटिंग कर कर सर्वे नंबर 42 के पेपर्स और रजिस्ट्री कर लेकर 40 सर्वे नंबर 47 में ऐसे कई gulbarga के वक्फ प्रॉपर्टी हैं जहां पर बड़े-बड़े माइनॉरिटीज के लीडर का दावा और कब्जा है। जब Bharatiya Janata Party central government BJP government ने एक वक्फ अमेंडमेंट बिल लाया जा रहा था, हिंदुस्तान की गरीब अवाम से और हिंदुस्तान के तमाम मुसलमानों से उस बिल का बाइकआउट करने के लिए हमने कई मुहिम चलाकर स्कैनिंग कराए, लेकिन कब्जा ऐसे लोगों का है कि जो बड़े-बड़े दावेदार और लीडरों का कब्जा वक्फ बोर्ड पे है। जब मुसीबत आती है वक्फ बोर्ड के ऊपर तो तमाम मुसलमानों का इस्तेमाल किया जाता है। जब जमीन खाने की बारी आती है, अपने पेट मोटे कर कर अपने बड़े-बड़े गार्डन में आते हैं, तो अल्लाह की वक्फ की प्रॉपर्टी को ये लोग कब्जा किया जाता है। मैं तमाम gulbarga के वक्फ बोर्ड ऑफिसर और वहां के चेयरमैन साहब से ये अपील और गुजारिश करता हूं कि हमने ज़मीर अहमद साहब को लेटर भी दिया है, एप्लीकेशन भी दिया है, हमको सुनने में आ रहा है वो लोगों के खिलाफ अब जल्द से जल्द एफ आर भी होगा। मैं मुबारकबाद देता हूं, अगर एफ आर होता है, अगर वक्फ बोर्ड अपने अंडर सर्वे नंबर 47 को अपने कब्जे में लेता है तो कई गरीब और बेवा और यतीमों का भला होगा।